आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ आप खुश हैं और एक्साइटेड हैं परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए, प्रार्थनाओं के लिए। आइए हम सब मिलकर एक गवाही को सुनेंगे, उसके बाद हम मिलकर वचन और प्रार्थना में जाएँगे। आप हमारे साथ बने रहें।
सबका जय मसीह। मेरा नाम सुनील राय है। मैं उड़ीसा झारसुगुड़ा से बोल रहा हूँ। मेरा माँ का दुष्ट आत्मा था, उसको पार में दर्द था, बीमारी था। मैं WhatsApp में अमृता सिस्टर को WhatsApp में प्यार रिक्वेस्ट भेजा था। WhatsApp द्वारा प्यार रिक्वेस्ट भेजा, मेरा माँ चंगा हो गया। और मेरा भाभी का पार फूल गया था, उसके द्वारा मैं WhatsApp द्वारा मैं प्रार्थना रिक्वेस्ट भेजा, वो भी चंगा हो गया। और मेरा, मेरा छोटा वाला भाई उसका फुटबॉल खेल के पार में घुटनों में दर्द हो गया था, उसके द्वारा मैं WhatsApp में भेजा, वो भी चंगा हो गया। और मेरा भैया का थोड़ा लंगड़ापन चलता था, वो पार में दर्द था, वो भी WhatsApp द्वारा मैं भेजा, वो भी चंगा हो गया, लंगड़ापन थोड़ा कम गया। सब प्रभु का महिमा है। अमृता सिस्टर एंड पीके बादर, उसका पूरी टीम को मैं कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ। वो लोग हमारे लिए प्रार्थना करते हैं, सुरक्षित रखते हैं, उसको मिनिस्ट्री और आगे बढ़े, प्रभु का महिमा है, पूरा देश में उसका मिनिस्ट्री फैल जाए। जय मसीह, आमीन।
सुबह शाम की प्रार्थनाओं को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।
प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि परमेश्वर के कहे गए वचन पर विश्वास करें। जो परमेश्वर के मुख से निकले हुए जो वचन हैं उन पर आप भरोसा करें, उनकी प्रतीति कर लें, उन पर विश्वास कर लें। बाइबल में जितने भी वचन हैं वो परमेश्वर के मुख से निकले हुए हैं, प्रभु यीशु मसीह के मुख से निकले हुए हैं। उन वचनों पर यदि आपने विश्वास करना शुरू कर लिया तो वो वचन आपके जीवन में जीवित हो जाएँगे। मीन्स वो वचन आपके जीवन में कार्य करना शुरू कर देंगे। जैसे हम लोग देखते हैं यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके चार अध्याय में एक बार एक व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह के पास आया और प्रभु यीशु मसीह से विनती करने लगा कि प्रभु, मेरा बेटा बहुत बीमार है, यहां तक कि वो मरने पर है, तो मेरे साथ में चल और उसे चंगा कर। तो प्रभु यीशु मसीह ने उस व्यक्ति से कुछ इस प्रकार से कहा, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चार अध्याय और पचास पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है,
यीशु ने उससे कहा, जा, तेरा पुत्र जीवित है। उस मनुष्य ने यीशु की कही हुई बात की प्रतीति की और चला गया। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने उस व्यक्ति से कहा, क्या कहा? कि चला जा, तेरा बेटा जीवित है। प्रभु यीशु मसीह ने इन शब्दों को उसके लिए कहा कि चला जा, तेरा बेटा जीवित है। और इस व्यक्ति ने प्रभु यीशु मसीह की इस बात की प्रतीति कर ली। उस व्यक्ति ने मान लिया, विश्वास कर लिया, भरोसा कर लिया कि जो कुछ यीशु कह रहे हैं वो वचन मेरे बेटे के जीवन में पूरा हो जाएगा। और उसने प्रतीति करके वहाँ से चला गया। उस बात पर भरोसा करके कि जो कुछ यीशु ने कहा है वो मेरे जीवन में हो जाएगा, और वो वहाँ से चला गया। जब वो आधे रास्ते ही में ही था तो उसके घर से कुछ लोग आए और उन्होंने उसे सूचना दी कि तेरा बेटा जीवित है। तो उसने पूछा उनसे कि कब वो ठीक होना शुरू हुआ। तो उन्होंने जब समय बताया तो उस व्यक्ति को एहसास हुआ कि ये समय ठीक वही समय है जिस समय यीशु मसीह ने इस शब्द को, इस वचन को कहा था कि चला जा, तेरा बेटा जीवित है। ठीक उसी समय उसका बेटा चंगा होने लगा, जबकि उसका बेटा दूसरी जगह था और यीशु मसीह और ये कर्मचारी दूसरी जगह। ठीक उसी समय जब प्रभु यीशु मसीह ने ये वचन कहा और उसका बेटा ठीक होना शुरू हो गया, उसका बुखार उसी समय उतरने लगा। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखते हैं कि इस व्यक्ति ने प्रभु के वचन पर भरोसा किया। इसी प्रकार से आपको भी करना है। परमेश्वर के द्वारा कहे गए वचनों पर आपको भरोसा करना है, उन पर आपको विश्वास करना है। प्रार्थना में भी प्रभु का धन्यवाद करना है उन वचनों के लिए जो प्रभु के मुख से निकले हैं और जिन पर आप विश्वास कर रहे हैं। और जब आप इस प्रकार से करेंगे, जब आप परमेश्वर के वचन पर भरोसा करेंगे, तब प्रभु उस वचन को आपके जीवन में पूरा करेगा। यदि आप भरोसा करेंगे कि प्रभु यीशु मसीह के कोड़े खाने से आप चंगे हो गए हैं, ये जो वचन लिखा हुआ है ये वचन मेरे जीवन में पूरा होगा, तो निश्चय वो वचन आपके जीवन में पूरा होगा। यदि आप भरोसा करेंगे कि प्रभु ने कहा मैं तुझे आशीष दूँगा, तुझे बढ़ाऊँगा, यदि आपने इन वचनों पर भरोसा करना शुरू कर दिया, इनको वास्तव में अपने जीवन में रिसीव करना शुरू कर दिया, तो आपके जीवन में ये वचन कार्य करना शुरू करेंगे। तो दोस्तों, आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूँगा कि आप जब बाइबल पढ़ते हैं तो उन वचनों को रिसीव करना शुरू करें, उन वचनों को ग्रहण करना शुरू करें, उन वचनों को अपने मन में बिठाना शुरू करें, उनके अनुसार सोचना शुरू करें और माने कि ये वचन मेरे जीवन में पूरे हो जाएँगे। और निश्चय वो वचन आपके जीवन में पूरे होंगे। क्यों? क्योंकि वचन सामर्थ्य है, उसमें जीवन है।
वचन के द्वारा अद्भुत आश्चर्य कर्म होते हैं और जब आप इन वचनों को अपने लिए इस्तेमाल करेंगे, अपने परिवार के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो निश्चय ये वचन आपके जीवन में पूरे होंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।
इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
मैं आशा करती हूँ इस वचन को आपने रिसीव किया और परमेश्वर ने आपसे इस वचन के द्वारा बातचीत किया है। मैं आशा करती हूँ। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं, आपका आदर करते हैं क्योंकि आप इसके योग्य हैं पिता। आपका धन्यवाद देते हैं, आपके नाम को प्रशंसा और तारीफ देते हैं परमेश्वर पिता, आपके नाम की महिमा करते हैं क्योंकि आप इसके योग्य हैं। धन्यवाद देते हैं पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा का। होली स्पिरिट, हम आपका वेलकम करते हैं। पवित्र आत्मा, हम अपने जीवन में आपका स्वागत करते हैं। आप हमारे साथ में होली स्पिरिट, हम आपका धन्यवाद देते हैं। आज हमारे साथ जितने भी भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग इस शाम में मेरे खुदावंद प्रभु इस फेलोशिप को पिता हमारे साथ मिलकर कर रहे हैं पिता, बहुत से लोग हैं पिता जो आपकी उपस्थिति में आकर परमेश्वर पिता महसूस कर रहे हैं कि आप उनके साथ में हैं प्रभु जी। उन्हें अच्छा लग रहा है पिता आपके साथ संगति करना प्रभु, होने दीजिए प्रभु स्पष्ट रूप से परमेश्वर अपने आप को उन पर जाहिर करे परमेश्वर, आपके होली स्पिरिट को पिता वो महसूस कर सके पिता। पवित्र आत्मा आप हमारी सहायता करें, होली स्पिरिट आप हम में होकर प्रार्थना करें, आप हमारी अगुवाई करें पवित्र आत्मा। धन्यवाद देते हैं प्यारे परमेश्वर पिता, सच में हम घटें पिता आपका नाम बढ़े, वो नाम जो सब नामों में सबसे ऊंचा और महान है, जिस नाम की हम उपासना करते हैं, जिस नाम को हम सर्व करते हैं, हम धन्यवाद देते हैं कि प्रभु उस नाम से प्रभु हमने उद्धार छुटकारा पाया। अपने जीवन में प्रभु इतना बड़ा सौभाग्य पाया प्रभु कि हम तेरे बेटे और बेटियां, तेरी संतान कहलाए परमेश्वर। सच में हम आनंदित हैं। और आज जितने भी लोग परमेश्वर पिता समस्याओं में, परेशानियों में, स्ट्रगल्स में पिता, टेम्पटेशंस में है पिता, बीमारियों में है, कर्जों, कर्जे में है, नाना प्रकार के ट्रैप में और नाना प्रकार के स्कैम उनके साथ में वो फंसे हैं परमेश्वर, आज प्रभु ये शाम में मेरे प्रभु आप उनको राह दिखाएं प्रभु, आप उनसे बातचीत करें प्रभु, आप सल्यूशन दें प्रभु, आप चंगा करें प्रभु, आप छुटकारा दें, क्योंकि आपके पास छुटकारा, चंगाई, आशीष, बरकतें सब कुछ आपके पास है। इसलिए प्रभु हम सब मिलकर हियाव से परमेश्वर उस अनुग्रह के सिंहासन के समीप आते हैं। मैं धन्यवाद देती हूँ पिता, एक एक जन परमेश्वर पिता आपकी दया, आपके अनुग्रह को चाहता है और हर एक के लिए प्रभु आपकी दया और आपका अनुग्रह है, क्योंकि प्रभु तू हर एक के लिए प्रभु यहाँ इस पृथ्वी पर आया और तू उनके लिए मारा गाड़ा गया और तीसरे दिन तू मुर्दों में से उनके लिए जी उठा प्रभु, इस बात के लिए धन्यवाद। और जो कोई इस नाम पर, जो कोई इस बात पर विश्वास करेगा प्रभु वो उद्धार पाएगा।
धन्यवाद देते परमेश्वर। आज प्रभु इनके लाइफ में परमेश्वर पिता ऐसी प्रॉब्लम्स है प्रभु जिसको लेकर प्रभु ये बार बार कंफ्यूज हो रहे हैं, डिप्रेस हो रहे हैं, तनाव में जा रहे हैं, उस बात को बार बार जो सोच रहे हैं, मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु के नाम से इन बातों से छुटकारा दीजिए परमेश्वर पिता। तेरे वचन पर ही विश्वास करें, क्योंकि प्रभु तेरे वचन में हम जानते हैं कि तूने हमें जयवंत से भी बढ़कर बनाया। प्रभु आप इन्हें जयवंत करें इनकी परिस्थितियों पर। प्रभु इनके फैमिली मैटर्स है प्रभु यीशु पिता, मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई है पिता। प्रभु इनके फैमिली में प्रभु बहुत सी ऐसी गड़बड़ियां पैदा हो गई, एक दूसरे के प्रति मनमुटाव पैदा हो गया प्रभु यीशु मसीह के नाम से उन बातों को प्रभु हम आपके नाम से दूर करते हैं। आपका वचन कहता है कि मैं अपनी शांति तुम्हें दिए जाता हूँ। यीशु मसीह इनके परिवारों में आपकी शांति आए, आपका मेल मिलाप, आपकी प्रेम आए परमेश्वर, हर एक जन यूनिटी में रह सके परमेश्वर, ऐसी दुआ हम करते प्यारे प्रभु पिता। विशेष रूप से आज के वचन के लिए हम धन्यवादित हैं प्रभु। इस शाम में आपने अपने लोगों से बातचीत किया है इस वचन के द्वारा। जिस प्रकार तेरा वचन प्रभु सुनकर उस राज कर्मचारी ने पिता परमेश्वर प्रभु इस वचन को सुनकर, जा तेरा पुत्र जीवित है, इस बात को सुनकर उसने डायरेक्ट प्रभु एक्शन लिया परमेश्वर पिता, उस बात पर विश्वास किया और वो अपने घर को चला गया। प्रभु उसी प्रकार परमेश्वर पिता आज जो तेरे वचनों की बातें प्रभु इनसे कही गई हैं, जो वचन ये पढ़ रहे हैं, जो वचन ये मेडिटेट कर रहे हैं, जो वचन प्रभु हर दिन इनसे बातचीत कर रहा है पिता, उसमें प्रभु ये इमीडिएट एक्शन लेने पाए पिता परमेश्वर, उस बात पर विश्वास करने पाए, उसकी प्रतीति करने पाए पिता परमेश्वर। होने दीजिए प्रभु। आपका वचन कहता है मैं तुझे बढ़ाऊंगा। यस my Lord, आज बहुत से लोग हैं जो बढ़ना चाहते हैं प्रभु और वो बढ़ नहीं पा रहे हैं पिता, प्रॉब्लम्स हैं, रुकावटें उनकी लाइफ में प्रभु, तो आपका वचन पर विश्वास करने में उनकी सहायता करें कि आप उन्हें निश्चय बढ़ाएंगे मेरे खुदावंद यीशु मसीह। आज बहुत से लोग एडिक्शन में हैं, नशे की बुरी लतों में, उन आदतों में है प्रभु जी। खुदा आपका वचन कहता है कि आप छुटकारा करने वाले परमेश्वर है। खुदा उन भाई बहनों को आप छुटकारा दे मेरे परमेश्वर पिता, बुरी लतों से प्रभु जी, एडिक्शन से परमेश्वर आप उन्हें छुटकारा दे। हर प्रकार का एडिक्शन छोटे बच्चों के जीवन से, नौजवानों के जीवन से, बहनों और भाइयों के जीवन से चला जाए यीशु के नाम से। खुदा मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, विशेष रूप से परमेश्वर प्रभु जी जो इस समय पिता अपने एग्जाम्स के लिए परेशान है परमेश्वर पिता प्रभु, अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, अपनी जॉब के लिए पिता प्रभु, बोर्ड एग्जाम्स के लिए पिता, हम चाहते हैं उनके लिए आपकी बुद्धि को परमेश्वर के आप उन्हें बुद्धि प्रदान करें प्रभु, ताकि परमेश्वर पिता वो अपने जीवन में सक्सेसफुल हो सके। आपने याकूब को सक्सेसफुल किया, आपने उसे सफलता दी प्रभु, आप अपने लोगों को भी सफलता देना जानते हैं, उन्हें आप बढ़ाना जानते हैं, आप उनके जीवन में कार्य करें मेरे पिता। मैं दुआ करती हूँ परमेश्वर पिता, जब इनके लाइफ में प्रभु ऐसा हुआ प्रभु, लोगों ने इन्हें धोखा दिया, इन्हें गिराने की कोशिश की प्रभु, और पिता ऐसे समय में प्रभु ये बहुत ज्यादा टूटे और बिखरे हुए हैं परमेश्वर प्रभु। यूसुफ के साथ में प्रभु ऐसा ही हुआ पिता मेरे प्रभु, फिर भी आपका वचन कहता है कि आप उसके साथ में रहे पिता और आपने उसे प्रतिष्ठित किया। उसी प्रकार इन भाई बहनों के जीवन में जब ऐसी परिस्थिति है, तेरा वचन उन्हें उठाए और इस वचन की वो प्रतीति करे कि जिस प्रकार यूसुफ के जीवन में कार्य किया प्रभु, उसी प्रकार आप इन भाई बहनों के जीवन में भी आप इन्हें सफल करेंगे, आप इन्हें मजबूत करेंगे पिता। इस समय बहुत से लोग प्रभु अपने आप को कमजोर महसूस कर रहे हैं परमेश्वर पिता, उन्हें लग रहा है कि वो अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे प्रभु, इन्फीरियरिटी का प्रभु विचार इनके मन में आ रहा है। यीशु के नाम से हम उन विचारों को कैंसिल करते पिता, तेरे नाम से उन विचारों को कैंसिल आउट करते हैं। आपके वचन से प्रभु हम उत्साहित करते हैं प्रभु यीशु मसीह कि जो कल्पनाएं आप इनके विषय में करते हैं वो प्रभु हानि की नहीं परंतु कुशल की है। मेरे प्रभु आप इन्हें आशीष दे मेरे खुदावंद। आज जितने लोग बीमार हैं यीशु मसीह नासरी के नाम से उनके शरीर के रोग दूर हो जाए प्यारे पिता परमेश्वर। प्रभु यीशु नासरी के नाम से इसी वक्त प्रभु ये चंगे हो जाएं। प्रभु यीशु प्रभु जिनके हेयर फॉल हो रहे हैं परमेश्वर, जिन्हें हमेशा हेडेक रहता है प्रभु जी, और प्रभु माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है पिता, चक्कर उन्हें आते हैं प्रभु यीशु के नाम से प्रभु आप उनके ब्रेन को, उनके हेड को, आप उनकी इस प्रॉब्लम को आप उन्हें दूर करें प्रभु, आप उन्हें रिलीफ दे प्रभु, आप उन्हें आ-, आराम दे, आप उन्हें चंगाई दे परमेश्वर। धन्यवाद पिता, क्योंकि आपने कहा मैं तेरे सारे रोगों को दूर करूंगा। इस समय जो जो रोग प्रभु इनके शरीरों में लगे, छोटे बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग प्रभु पिता नाना प्रकार की समस्या और बीमारियों से ग्रसित है प्रभु, उन बीमारियों से कहते हैं दूर हो यीशु नासरी के नाम से, उखड़ जाओ और समुद्र में जा पड़ो यीशु नासरी के नाम से, क्योंकि जिस प्रकार तेरा वचन ये कहता है उसी प्रकार हम इन बीमारियों से कहते हैं कि उखड़ जाओ, निकल जाओ, नष्ट हो जाओ यीशु नासरी के नाम से। धन्यवाद करते प्यारे परमेश्वर, आपका धन्यवाद करते प्यारे प्रभु। मैं दुआ करती हूँ प्यारे प्रभु यीशु मसीह प्रभु, अ, बहन अनुपमा के लिए परमेश्वर पिता, जिनके हेड में प्रभु पीछे साइड प्रभु यीशु मसीह बहुत ज्यादा पेन बना रहता है, यीशु नासरी के नाम से पिता इसी वक्त प्रभु वो चंगी हो जाए। यीशु के नाम से सिस्टर अनुपमा को आप चंगा करें परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते प्रभु यीशु मसीह। मैं धन्यवाद करती प्यारे प्रभु, हर एक बात को तेरे हाथों में सौंपती पिता। विशेष रूप से परमेश्वर प्रभु हर प्रकार का कैंसर इनको छोड़कर जाए, हार्ट प्रॉब्लम यीशु के नाम से दूर होने पाए, शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी इनके शरीर से दूर होने पाए पिता परमेश्वर। प्रार्थना है प्रभु इनके घुटनों का दर्द दूर होने पाए पिता परमेश्वर। प्रभु यीशु आपका धन्यवाद करते हैं, आपका धन्यवाद देते हैं कि आपने छुआ और चंगा किया परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु जी। अ, बहन सावित्री के लिए प्रार्थना करते प्रभु, जिनके रीढ़ की हड्डी में गैप बताया गया प्रभु यीशु नासरी के नाम से प्रभु जी वो रीढ़ की हड्डी का गैप इसी वक्त भर जाए यीशु नासरी के नाम से। मैं धन्यवाद करती प्यारे यीशु, मैं आपका धन्यवाद देती हूँ, आपने छुआ और चंगा किया परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु जी मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी ने स्किन डिजीज है प्रभु यीशु के नाम से प्रभु वो सफेद दाग प्रभु यीशु के नाम से दूर हो जाए प्रभु। हर प्रकार की इचिंग प्रभु, हर प्रकार की प्रभु जो डलनेस है परमेश्वर पिता यीशु के नाम से दूर होने पाए पिता। धन्यवाद, हर प्रकार की स्किन डिजीज को आपने दूर किया पिता, इन्फेक्शंस को दूर किया, एलर्जीज को दूर किया, आपका धन्यवाद करते हैं। सब कुछ आपके हाथों में देते हैं पिता। आज की शाम में प्रभु अपने लोगों को प्रभु जी नेगेटिव जो विचार है उनसे आजाद करें पिता।
प्रभु। यदि प्रभु इनके पास कोई भी बैड न्यूज आई है पिता परमेश्वर की, इनकी रिपोर्ट्स गलत आई है, फिर बहुत से ऐसे बैड न्यूज आई है, परंतु पिता ये तेरे वचन की प्रतीति करने पाए प्रभु। इस समय आप उन्हें मजबूत करें और स्ट्रॉन्ग करें पिता। धन्यवाद देते हैं प्रभु, हम तेरे हाथों में इन बातों को सौंपते हैं पिता परमेश्वर, और धन्यवाद करते हैं कि आज जितने लोग हमारे साथ मिलकर प्रार्थना कर रहे हैं, आप उन्हें जानते हैं, उनकी तकलीफों को जानते हैं, आप उनके हालातों को बदलें परमेश्वर, एक बड़ा चेंज उनके जीवन में आए यीशु, आपका धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद करते हैं। सब कुछ तेरे हाथों में सौंपते हैं परमेश्वर प्रभु जी। आज रात में अच्छी नींद से सुलाएं, नया दिन ही आपके साथ में, अ, देखें प्रभु, पूरे प्रभु एनर्जी के साथ में परमेश्वर पिता, फुल ऑफ, अ, फेथ के साथ में परमेश्वर प्रभु ये तुझ में बढ़ सके पिता। जितने लोग आपके राज्य में बोते हैं उन्हें फलवंत करे, आशीषित करें। जितनों ने प्रभु सेवा कार्यों में हमारे साथ सहभागिता दी है परमेश्वर, उन्हें आशीष दें प्रभु, वो तेरे राज्य के लिए कार्य कर रहे हैं पिता। धन्यवाद। हम सब प्रभु जो तेरे नाम पर विश्वास करते हैं तेरे राज्य के लिए इस्तेमाल हो सके पिता। धन्यवाद करते हैं, यीशु के नाम से हम विनती प्रार्थना को मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।